नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका News Commando 49 चैनल पर। मैं हूं आपके साथ shiva. साथ ही इस वक्त अ, मैं करौली से चल करके बयानी मार्ग पर था और आज से महज अ, अगर हम बात करें तो 16 साल पूर्व एक अ, राजस्थान के अंदर बड़ा आंदोलन हुआ था और जिस आंदोलन का नाम दिया गया था गुर्जर आंदोलन। और आप मेरे पीछे बोर्ड पे भी देख सकते हो, ये वही जगह है जहाँ पर अ, गुर्जर समाज के काफ़ी जो युवा हैं उन्होंने अ, समाज के लिए बलिदान दिया था। अ, वीर गुर्जर आरक्षण शहीद स्थल दिनांक 23 मई 2008, ग्राम कारवारी, तहसील बयाना, भरतपुर, राजस्थान। ये पूरा अ, एड्रेस है। और साथियों, ये वही जगह है जहाँ पर अ, गुर्जर जाति में जन्मे जो लोग जिन्होंने अपना बलिदान दिया, उन बलिदानों की स्मृति में अ, यहाँ पर समाज के द्वारा अ, एक शहीद स्थल अ, का जो दर्जा है वो यहाँ पर दिया गया है और अच्छी खासी यहाँ पर एक अ, शहीद स्थल बनाया हुआ है। यहाँ पर आसपास के जो गांव हैं, ये वही जगह है पीलूपुरा, अ, जहाँ पर आज से अगर हम बात करें तो 16 अ, साल पूर्व काफ़ी बड़ा संघर्ष रहा था। उस टाइम मुख्यमंत्री अ, वसुंधरा राजे सिंधिया थी, अ, उनके कार्यकाल में ये अ, जो आंदोलन है, ये आंदोलन हुआ था और ये आंदोलन इतना बड़ा हुआ कि अ, भारत की सुर्खियों में बना हुआ था। यहीं अगर हम दूसरी ओर बात कर लेते हैं तो यहाँ बैठने की जो व्यवस्था की गई है वो व्यवस्था आप देख सकते हो किस प्रकार से ये जो शहीद स्थल अ, कारवाड़ी पीलूपुरा के यहाँ से जो अ, स्थल है और इस स्थल पर काफ़ी सारी अच्छी यहाँ पर बैठने की अ, खूब सारी जो व्यवस्था है वो की गई है। वहीं दूसरी ओर अगर हम बात करें तो यहाँ पर अ, एक पानी का भी टैंक लगा हुआ है, अ, सोलर ऊर्जा का प्लांट लगा है और मेरे सामने आप देखोगे जो शहीद स्थल है और ये जो शहीद स्थल है, काफ़ी जो अ, गुर्जर समाज के युवा थे वो उस आंदोलन में शहीद हो गए थे, उनकी अ, याददाश्ती में अ, उनके लिए ये स्थल बनाया गया है। तो इस स्थल को आप देखिए, सीधा आप देख सकते हो किस प्रकार से जो यहाँ पर कार्य भी किया गया है और बहुत ही अच्छा और भव्य ये शहीद स्थल बनाया हुआ है। और ए, एक मिनट आ, दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर जो अ, काम किया है और इन शहीद स्थल अ, स्थल है ये। और आप ये पूरा स्ट्रक्चर देख सकते हो आप, आ, ये कारवाड़ी में स्थित है और यहीं से महज ये जो अ, पटरी है, यहीं पर जो आरक्षण अ, आंदोलन हुआ था वो बहुत ही एक ऐसा आंदोलन था जिसको शायद ही मुझे लगता है कि आज भी लोगों के जहन में बसा हुआ है। और ये आप स्ट्रक्चर देख सकते हो किस प्रकार से जो यहाँ पर इन शहीदों की याद में ये जो स्ट्रक्चर बनाया है वो देख सकते हो। ये एक अ, दिव्य ज्योति है, आप देख सकते हो, बहुत ही शानदार और भव्य। इसमें जो लिखा हुआ है वो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। हाँ, थोड़ा सा आइए आप। आ, वीर गुर्जर शहीद स्मारक पीलूपुरा कारवाड़ी आ, बयाना। और ये शहीद जो दिवस है वो 23 मई 2008 यानी कि आज से अगर हम बात करें तो 16 साल पूर्व जो ये आंदोलन हुआ था उसमें जो शहीद हुए थे लगभग बहत्तर लोग यहाँ पर शहीद हुए थे उनकी स्मृति में, और ये सम्मान के लिए पूरा आप देख सकते ये स्ट्रक्चर है और काफ़ी अच्छा यहाँ पर इन्होंने जो व्यवस्था की है, ये लाइटिंग का है, आगे अभी इसमें वर्किंग चल रहा है, अंडर प्रोसेसिंग काम चल रहा है, यहाँ पर लाइटिंग वगैरह लगी है। और ये एकदम दूर से ही जैसे ही यहाँ से कोई रोड से निकलेगा आदमी तो उसको दूर से ही दिख जाएगा कि ये वही शहीद स्थल है। और ये देखिए काफ़ी अच्छी व्यवस्था की गई है, लेकिन कुछ खामियों की वजह से ये थोड़ा सा, ये दो भाई हैं, इनसे हम थोड़ा सा जान लेते हैं, ये यहीं के लोकल निवासी हैं और इसके बारे में हल्की सी हम जानकारी इनसे लेंगे। युवा हैं और उम्मीद करते हैं कि ये भी आगे जाके एक अच्छा नाम अपना करें और दौड़ वौड़ करते हैं भाई, तो आर्मी की तैयारी कर रहे हैं, तो हम इनको शुभकामना देते हैं कि बहुत जल्द से जल्द सेना में अपना कद लें। तो क्या नाम है भैया?
तेजेंद्र गुर्जर।
तेजिंदर जी, ये कौन सी जगह है?
ये कारवारी में स्थित है, शहीद स्थल है। यहाँ पे मतलब करीब बहत्तर लोग शहीद हुए थे उधर की साइड मतलब वो मतलब उसी की याद याद में ये बनवाया गया है।
अच्छा। हम्म, हम्म। अच्छा। हाँ साथियों, इनका कहना है कि गुर्जर जाति में जन्मे बेहतर जो लोग शहीद हुए थे गुर्जर आंदोलन में, उनकी स्मृति में ये जो शहीद इस स्थल है ये बनाया हुआ है और ये बहुत ही अच्छा है, रोड के किनारे बना हुआ है। आज भी आ, मैं ये नहीं कहूँगा कि गुर्जर जाति ही इनको याद करती है, लेकिन संपूर्ण जो लोग हैं इस सिस्टम से जुड़े हुए जो लोग हैं वो इनको याद करते हैं, इनको नमन करते हैं और समय समय पर यहाँ पर लोग आते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ में, तमाम आपको ऐसी अपडेट देते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।